नमस्कार दोस्तों मैं हूँ सोनम और स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल सोनम्स लाइफ स्टाइल में दोस्तों दूद है कैसी चीज है जो एक संपूर्ण आहार के बराबर होता है पर बहुत से लोगों को यह पसंद नहीं होता है खास कर बच्चों को पर दूद पोशक तत्वों से भरपूर एक आहार है जो हमारे शरीर को हेल्दी बनाये रखने के लिए बहुत जरूरी है आयरवेद के अनुसार दूद पीने के भी बहुत से नियम है लोग दूद पीते तो हैं पर उन्हें दूद पीने का सही तरीका और सही समय पता नहीं होता है जो आपके शरीर के लिए हानिकारक भी हो सकते हैं तो आज मैं आपको दूद पीने का सही तरीका और सही समय बताऊंगी इसलिए इस वीडियो को अंतक जरूर देखें क्योंकि ये वीडियो आपके लिए बहुत यूसफुल होने वाली है दूद पीना हर उम्र के लोगों के लिए बहुत फायदेमंद है दूद में विटामिन A, विटामिन K और विटामिन B12, विटामिन D, कैल्शियम, फॉस्फोरस, पोटाशियम, सोडियम, कैल्शियम, प्रोटीन और बहुत से पोशकतत्व पाये जाते हैं दूद में इतने गुन पाये जाते हैं कि वो किसी अम्रिद से कम नहीं है दूद को गलत तरीके से इस्तमाल करने से आपको गैस, अपच, खटी ढखारे और skin related problems का सामना करना पड़ सकता है दूद कभी भी सुबह खाली पेट नहीं पीना चाहिए क्योंकि दूद को पचाने में हमारे शरीर को बहुत महनत करनी पड़ती है और अगर सुबह खाली पेट इसे पिया जाए तो यह heavy meal हो जाता है जिसे हमारे digestive system को digest करने में परिशानी होती है जिससे पेट में दर्ध, गैस और अपचन की problem भी हो सकती है आयुर्वेद के अनुसार दूद को रात में पीना सबसे अच्छा माना गया है पर दूद को रात में खाना खाने के दो घंटे बाद ही पीना चाहिए और सोने से आधा घंटा पहले पीना चाहिए रात को दूद पीने से यह हमारे muscles को relax करता है अग दिन भर की ठकान को दूर करके अच्छी नीन लाने में मदद करता है दूद में calcium होता है जो हड़ियों को strong बनाता है पर जिन लोगों की पाचन कमजोर है, digestive system कमजोर है, skin disease है, दूद से gas बनता है, पेट में कीड़े होते है तो उन लोगों को दूद के सेवन से बचना चाहिए, दूद में कभी भी शक्कर मिला कर नहीं पीना चाहिए, क्योंकि दूद में एक प्राकृतिक मिठास होती ही है, अगर आप दूद में शक्कर मिलाते हैं, तो इसके पोशक्तत वो लगभग नस्ठ हो जाते हैं, इसलिए ठंडा दूद पीने से हमारा जो digestive system है उसे बहुत महनत करने पड़ती है दूद को पचाने के लिए और ठंडा दूद पीने से हमारा पाचंतंत्र उसे अच्छे से पचा नहीं पाता है इसलिए दूद को हमेशा हलका गुन-गुना गर्म ही पीना चाहिए और यह इजली डाइजेस्ट भी हो जाता है दूद को कभी भी मचली और नमकीन चीजों के साथ नहीं खाना चाहिए साथी खटे जो fruits होते हैं उनके साथ भी इसे नहीं खाना चाहिए क्योंकि यह उनसे react करके आपको बहुत से बिमारियों को नियोता दे सकते हैं आपको इससे skin disease होने की भी स संभावना हो सकती है इसलिए कभी भी दूद को नमकीन चीजों के साथ ना खाएं मचली के साथ ना खाएं और खटे फलों के साथ इसका सेवन बिल्कुल भी ना करें दूद गाय का हो या भैस का दोनों में ही भरपूर मात्रा में calcium और पोशक्तत्यों पाया जाते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए काफी आवशक है तो जो भैस का दूद होता है उसमें भरपूर मात्रा में fat और calories पाया जाता है जबकि गाय के दूद में fat और calories की मात्रा काफी कम होती है इसलिए जो लोग अपना वजन बढ़ाना चाहते हैं वे लोग भैस के दूद का उपयोग कर सकत हैं और जिन लोगों को अपना वजन घटाना है वे लोग गाय के दूद का सेवन कर सकते हैं तो दूद को कभी भी खाली पेट सुबह नहीं पीना चाहिए और दिन में दूद दो गलास पीना चाहिए उससे अधिक बिल्कुल भी नहीं पीना चाहिए तो दोस्तों उमीद कर करती हूँ कि इस वीडियो में दी हुई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी मेरे चैनल पर और भी ऐसी ही अच्छे अच्छे वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजे सब्सक्राइब करने के बाद बल आइकन को प्रेस जरूर कीजे और हां वीडिय को लाइक शेर जरूर कीजिए थैंक यू सो मच पो वाचिंग मैं वीडियो थैंक्स बंस अगें